So hello tenth standard, welcome to the Crystal Concept and this is Shubham. और इस सेशन के अंदर हम देखने वाले हैं साइंस वन के chapter number two that is PeriodicClassificationOfElements का One Short Imp. इस सेशन के अंदर इस चैप्टर से आने वाले सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को हम कवर करने वाले हैं एक शॉर्ट के अंदर। भले आपका एग्जाम यूनिट टेस्ट हो, सेमेस्टर एग्जाम हो या सबसे इंपॉर्टेंट आपका बोर्ड्स का एग्जाम हो, पूरे के पूरे मैक्सिमम क्वेश्चन इसी आईएमपी से आने वाले हैं। तो बहुत ज्यादा रिसर्च करके, बहुत ज्यादा समझ सोच समझ के इस आईएमपी को क्रिएट किया है। तो let's begin with this session. तो एक मास्टर ब्लास्टर सेशन होने वाला है, ठीक है ना। तो पहले सबसे पहले हम पेज नंबर अगर 16 के ऊपर बात करेंगे, पेज नंबर 16 पे, तो हमें मिलेगा डोबेराइनर ट्रायड्स। तो डोबेराइनर ट्रायड्स से इस चैप्टर में हम क्या पढ़ रहे हैं, इस चैप्टर में हम पढ़ रहे हैं क्लासिफिकेशंस ऑफ एलिमेंट्स। आपको पता है एलिमेंट्स क्या होते हैं, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बोरॉन। तो इन कार्बन को किस तरीके से अलग-अलग साइंटिस्ट ने क्लासीफाई किया था वो हम देख रहे हैं, करेक्ट है ना। तो सबसे पहला साइंटिस्ट है डोबेराइनर। इन्होंने किस तरीके से क्लासिस क्लासीफाई किया, तो इन्होंने क्लासीफाई करने के लिए किसका इस्तेमाल किया, उस एटम के एटॉमिक मास का इस्तेमाल किया। ये बात ध्यान रखनी चाहिए, अकॉर्डिंग टू एटॉमिक मास। इन्होंने क्या किया, he made group of three elements. इन्होंने तीन तीन एलिमेंट्स के ग्रुप बनाए, तीन एलिमेंट के ग्रुप बनाए। सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, हैविंग सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज। कौन से बेस पे उनकी केमिकल प्रॉपर्टी, जिन जिन की तीन लोगों की, तीन एलिमेंट्स की केमिकल प्रॉपर्टी सेम थी, उनके हिसाब से उन्होंने तीन तीन एलिमेंट्स के ग्रुप बना दिए। भाई देख, तेरा सेम है, तेरा सेम है, तेरा सेम है, चलो तुम तीनों आ जाओ, तेरा सेम, तेरा सेम, तेरा सेम, तुम तीनों आ जाओ, इस तरीके से। और उन तीन एलिमेंट को इन्होंने क्या नाम दे दिया, ट्रायड्स नाम दे दिया। यहां तक समझा। अब उन्होंने क्या किया, ही अरेंज, उन्होंने अरेंज किया, किसका अरेंजमेंट किया, उन तीन एलिमेंट्स का अरेंज किया। तीन एलिमेंट्स किसके, ट्रायड्स के अंदर जो तीन एलिमेंट होते हैं ना, उनको अरेंज किया। Increasing order of atomic mass, किसके हिसाब से अरेंज किया, एटॉमिक मास के हिसाब से। मतलब जिसका एटॉमिक मास कम उसको पहले रखा, फिर उससे ज्यादा वाले को दूसरे पे, और उससे ज्यादा वाले को तीसरे पे, इस तरीके से, ठीक है ना। As shown in atomic mass of the middle element, क्या बोला, atomic mass of the middle element, जो भी मिडल एलिमेंट का एटॉमिक मास था was approximately equals to the mean. Mean मतलब क्या, कि दो नंबर का सम करके जब डिवाइड बाय टू करते हैं उसको मीन बोलते हैं, ठीक है ना। Atomic masses of other two element, मतलब मैं समझाता हूं आपको, सिंपल सा समझाता हूं। यहाँ पे देखो, सबसे पहला हम ट्रायड्स की बात करेंगे, लिथियम, सोडियम और पोटेशियम। तो आपको स्टेटमेंट ध्यान रखना है और कोई भी दो एग्जाम्पल ध्यान रखने, पहला वाला ध्यान रख लेना और दूसरा वाला यहाँ पे एग्जाम्पल ध्यान रखना, ठीक है। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम लिया, लिथियम का एटॉमिक मास सबसे कम है, फिर सोडियम का और फिर पोटेशियम का, तीनों को अरेंज कर दिया। अब देखो लिथियम का एटॉमिक मास होता है 6.9 और यहाँ पे पोटेशियम का जो एटॉमिक मास होता है वो होता है 39.1। कितना होता है, 39.1। देखो तो पोटेशियम का एटॉमिक मास आया 39.1, लिथियम का एटॉमिक मास आया 6.9, इन दोनों को प्लस करके डिवाइड बाय 2 किया, डिवाइड बाय 2 किया इसका मतलब क्या किया, मीन लिया, क्या लिया, मीन लिया, और आंसर कितना आया 23.0। और 23.0 किसका एटॉमिक मास होता है, सोडियम का एटॉमिक मास होता है। ये होता है डोबेराइनर्स ट्रायड। तो इन्होंने क्या बोला, तीन एलिमेंट को अरेंज करो, पहले वाले का एटॉमिक मास और तीसरे वाले का एटॉमिक मास को ऐड करो और डिवाइड बाय 2 करो तो आपको बीच वाले का एटॉमिक मास मिल जाएगा। This is what Dobereiner's triads. तो आपको समझ में आ गया। बस इसी पे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, कभी-कभी चेक करने बोलते हैं कि जो गिवन ट्रायड्स दिए चेक करो कि वेदर दे आर ट्रायड्स और नॉट, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। पेज नंबर 16 की आईएमपी हमने डिस्कस कर दी। थोड़ा मैं स्पीड चलूंगा, स्लो हो जा रहा है, ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं। हाँ, उससे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, हमारे चैनल पे यूनिट टेस्ट 1, सेमेस्टर एग्जाम और बोर्ड्स के एग्जाम्स के बहुत सारे क्वेश्चन पेपर अपलोड किए, उनकी लिंक मैंने सारी की सारी आपको दे रखी है डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो जाके आप चेकआउट कर सकते हो। जैसा हमने देखो 10th SSC first unit test के लिए ज्योमेट्री का पेपर अपलोड कर दिया, मतलब मैथ्स 2 का पेपर। फिर हमने फर्स्ट यूनिट टेस्ट के लिए अलजेब्रा का पेपर अपलोड किया है। हमने पहला चैप्टर जो gravitation है उसका वन शॉर्ट आईएमपी भी अपलोड किया है। सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, ठीक है ना। उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि अगर जिन स्टूडेंट्स का अभी भी ऐसा लगता है टेंथ में आने के बाद मैथ्स बड़ा वीक है, मैथ्स वीक होने का सबसे मेन कारण जो होता है वो होता है बेसिक ना आना, ठीक है ना। अगर आपको अपने मैथ्स का बेसिक स्ट्रॉन्ग करना है तो अपने चैनल पे मैथ्स बेसिक के कुछ वीडियोस अपलोड कर दिए, मतलब 1 2 3 आप देख पाओगे यहाँ पे 1 है 2 है, तो ये 5 वीडियो आपको अपने चैनल पे मिलेंगे। अगर आप ये कवर कर दोगे, ये पांचों के पांचों वीडियो अगर आप अच्छे से मन लगा के अगर पूरे कर देते हो, मैं गारंटी देता हूँ आपका टेंथ का मैथ्स बहुत ज्यादा अच्छा जाने वाला है। तो उनका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा। मैं ज्यादा आपको फोर्स करूंगा कि प्लीज बेसिक वाले वीडियो जरूर देखना, आप कुछ देखो ना देखो, अगर बेसिक आपका कवर होगा तो आपको मैथ्स पढ़ने में बहुत मन लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब मैं यहाँ पे आईएमपी तो आप आईएमपी तो हम बता रहे हैं आपको, लेकिन उसके पहले देखो आईएमपी तो हम लोग आगे कवर करने वाले, देखो पूरा आईएमपी कवर करने वाले, बट बीच बीच में कुछ क्वेश्चन करवाऊंगा तो आपको हेल्प हो जाएगा समझने में, ठीक है ना। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम चेक करते हैं क्या है। देखो सबसे पहला क्वेश्चन दिख रहा है आपको, what are the types of elements. Periodic table में कितने अलग-अलग टाइप्स के एलिमेंट है, तो आपने देखा होगा periodic table में मेटल्स है, periodic table में नॉन मेटल्स है और periodic table में मेटलॉइड्स है। मेटलॉइड्स मतलब क्या, जो मेटल और नॉन मेटल का दोनों का प्रॉपर्टीज दिखाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आइडेंटिफाई डोबेराइनर्स ट्रायड्स। आपको दिए हुए एग्जांपल्स में से डोबेराइनर्स ट्रायड कौन सा है वो आइडेंटिफाई करना है। तो डोबेराइनर्स ट्रायड कैसे आइडेंटिफाई करते हैं भाई, पहले वाले एलिमेंट और तीसरे वाले एलिमेंट के एटॉमिक मास का सम करो, डिवाइड बाय 2 करो, अगर वो बीच वाले के बराबर आया तो वो डोबेराइनर्स ट्रायड है और नहीं आया तो नहीं है। चलो चेक करते हैं। तो पहले वाले का मैंने सम करके डिवाइड बाय 2 किया, आंसर आया 55 पॉइंट, कितना आया 55.09, कितना आया 55.
zero, fifty five point nine five, बराबर। और कैल्शियम का एटॉमिक मास कितना है? 40.01, मतलब this is not a Dobereiner's triads, ठीक है। सेकंड वाला देखते हैं, सेकंड वाले का 32.1, 127.6 डिवाइड बाय 2 एंड आंसर आया 79.85, सही बात है। और यहाँ कितना लिखा 79.0, देखो इतना क्लोज चलेगा क्योंकि उन्होंने अपने स्टेटमेंट में एक वर्ड इस्तेमाल किया है जिसका नाम था अप्रोक्सीमेटली। अप्रोक्सीमेटली का मतलब होता है लगभग सेम आना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख पाते हो 79.0 और 79.85 में ज्यादा फर्क नहीं है, तो इसका मतलब ये हमारा डोबेराइनर ट्रायड्स होगा। आया समझ में? आगे तीसरे वाले में हमने दो को ऐड किया, डिवाइड बाय 2 कर दिया, आंसर आया 24.55 और लगभग 24.3 के आसपास देखो आ रहा है, मतलब this is also Dobereiner's triads. बात समझ में आई है डोबेराइनर्स ट्रायड्स को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं? आगे बढ़ते हैं। ओके, पेज नंबर अब बात करेंगे 17 की। पेज नंबर 17 में ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो यहाँ पे न्यूलैंड्स ऑक्टेव से, यहाँ इस पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आएँगे, बट स्टिल थोड़ा पता करते हैं। इन्होंने क्या किया, न्यूलैंड्स ऑक्टेव जी ने, इन्होंने भी जो एलिमेंट्स को अरेंज किया वो एटॉमिक मासेस के हिसाब से किया। पहली बात तो जैसा डोबेराइनर ट्रायड ने किया वैसा इन्होंने भी एलिमेंट्स को किसके हिसाब से अरेंज किया, एटॉमिक मासेस, ठीक है। इन्होंने एटॉमिक मासेस के हिसाब से देखो अरेंज किया। दिख रहा है आपको, ये पहला वाला आप यहाँ पे रो, रो को ले लो, ये वाला पहला वाला रो, ठीक है ना, ये देखो करे कि अरेंज किया। He found that every eighth element, पहला एलिमेंट और उसके बाद आने वाला आठवां element, every eighth element had property similar to those of the first element. मतलब पहला एलिमेंट यहाँ पे हाइड्रोजन है, तो आठवां एलिमेंट देखो कहाँ कौन सा है यहाँ पे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, six, seven, eight. Eighth element कौन है, फ्लोरीन। तो यहाँ पे उनको पता चला कि पहला एलिमेंट और उसके बाद आने वाला एट्थ पोजीशन वाले एलिमेंट की प्रॉपर्टी सेम होगी, ये उन्होंने बताया। Sodium is the eighth element for the lithium, मतलब सोडियम देखो, सोडियम कहाँ है यहाँ पे, सोडियम ये रहा, और लिथियम कहाँ है, ये रहा। तो लिथियम और सोडियम का प्रॉपर्टी उन्होंने बोला सेम है, क्योंकि लिथियम के बाद एट्थ पे पोजीशन पे एलिमेंट आने वाला कौन था, सोडियम था। तो ये किसने बताया, न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स, ठीक है। इतना बातें आप ध्यान रखना, दैट्स इट, इससे ज्यादा बातें ध्यान रखने की आपको जरूरत नहीं। नेक्स्ट पेज नंबर 17 और 18 को मिक्स करके ये आईएमपी है। Look at this, Mendeleev periodic table. तीसरा टेबल कौन सा है, मेंडलीव periodic table. सबसे पहली बात भाई, मेंडल जी ने भी एटॉमिक मासेस के हिसाब से ही एटम्स को अरेंज किया था, पहली बात हमेशा ध्यान रखना। दूसरा बात, मेंडल जी ने 63 एलिमेंट्स को अरेंज किया। मेंडलीव ने कितने एटम्स को अरेंज किया? 63 एलिमेंट्स को अरेंज किया। किसके हिसाब से? Increasing order of atomic mass, वो तो मैंने आपको बता दिया। ये बातें बस इतनी छोटी बेसिक बात ध्यान रखना। आगे मेंडली लॉ, मेंडल, मेंडल्स का लॉ क्या बोलता है, मेंडली लॉ क्या बोलता है? Properties of elements is the periodic functions of atomic mass. इन्होंने क्या बताया कि जो एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज है वो एटॉमिक मास के पीरियोडिक फंक्शन में, मतलब एटॉमिक मास में जैसे जैसे बढ़ते जाएगा वैसे वैसे उनकी प्रॉपर्टीज भी क्या होगी, बढ़ते जाएगी या चेंज होते रहेगी। बात समझ में आया? तो periodic functions of their atomic masses, properties of element are the periodic functions of their atomic masses, इतना ध्यान रखना स्टेटमेंट। ओके, आगे देखो इतना हुआ। अब देखो थोड़ा मेंडलीव periodic table देख लेते हैं। देखो मेंडलीव periodic table कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है ना, इसके बारे में अभी चर्चा करेंगे। मेंडलीव periodic table कुछ ऐसा दिखता है, उन्होंने एलिमेंट्स को अरेंज करके रखा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अभी नेक्स्ट पे, लुक एट दिस, ये है हमारा पेज नंबर 19 के ऊपर बात करेगा मेंडलीव periodic table के मेरिट्स, मतलब मेंडलीव periodic table के फायदे, क्या उसने जो चीजें बताई उन्होंने वो ज्यादा you can say that मानी गई या एक्सेप्ट की गई, ठीक है। सबसे अच्छी बात क्या थी कि जो पिछले वाले जो periodic table थे उसमें जो बेरिलियम का एटॉमिक मास था वह था, वो था 14.09, हालाँकि एक्चुअल में वो इनकरेक्ट था। तो इन्होंने अपने periodic table में इसका बेरिलियम का एटॉमिक मास करेक्ट करके बताया, वो कितना एक्चुअल में है 9.4। आप यहाँ पे देख सकते हो बेरिलियम का एटॉमिक मास देखो कितना बताया है 9.4, और पहले वाले periodic table में क्या बताया था, रॉन्ग बता दिया था, बराबर कि नहीं, वो इन्होंने करेक्ट किया। तो सबसे पहली अच्छी बात इनकी ये थी। दूसरी अच्छी बात इनकी देखते हैं मेंडलीव सेकंड पॉइंट, इस पे क्वेश्चन आता है merits of Mendeleev periodic table पे। तो देखो सेकंड पॉइंट हम यहाँ पे देखेंगे, second point look at this, Mendeleev kept vacant places in the periodic table for the element not discovered till then. मतलब इन्होंने फ्यूचर का सोचा। देखो मेंडलीव जब थे, जब इन्होंने periodic table बनाया उस समय पे बहुत सारे एलिमेंट्स की डिस्कवरी नहीं हुई थी। तब उन्होंने क्या किया, अब एलिमेंट की डिस्कवरी नहीं हुई थी तो उन्होंने बहुत सारे एलिमेंट्स के लिए क्या कर दिया, अपने periodic table में वैकेंट खाली जगह छोड़ दी। जैसा यहाँ पे देखो खाली जगह, यहाँ पे देखो खाली जगह, यहाँ पे देखो खाली जगह, खाली जगह। इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ कि बाद में आने वाले एलिमेंट जो डिस्कवर हुए उनको पोजीशन मिल गई, जगह मिल गई और वहाँ पे वो ऐड करते गए। समझ में आ रहा है? तो ये एक उनका प्लस पॉइंट था, उन्होंने फ्यूचर के बारे में सोचा कि भाई कुछ नया एलिमेंट डिस्कवर हो गया तो उसको periodic table में रखने के लिए जगह तो खाली छोड़ते हैं, तो ये एक अच्छी बात थी, ठीक है ना। जैसे कि, जैसे कि इन्होंने three of this unknown elements were given name eka boron, जैसा इन्होंने तीन एलिमेंट के लिए खास करके जगह छोड़ी जिनको इन्होंने खुद से नाम दे दिया, हालाँकि उनके बारे में अब तक तो पता कुछ नहीं था। उन्होंने तीन, ऐसा माना कि तीन एलिमेंट और आगे जाके डिस्कवर होंगे और उनका इन्होंने नाम दे दिया इका बोरोन, इक्का एल्यूमिनियम और इक्का सिलिकॉन। नाम दिया, नाम देने के साथ साथ उन्होंने उनका एटॉमिक मास भी बता दिया। मतलब डिस्कवर होने के पहले उन्होंने एटॉमिक मास भी बता दिया कि भाई इक्का बोरोन का 44 होगा, इक्का सिलिकॉन का सिक्स, एल्यूमिनियम का 68 होगा और इक्का सिलिकॉन का 72 होगा, ये भी उन्होंने बता दिया। और बाद में जाके ये पता चला कि उन्होंने जो एटॉमिक मासेस बताए थे उन एलिमेंट्स के, वो अप्रोक्सीमेटली मैच कर गए। वो क्या कर गए, मैच कर गए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो इक्का बोरोन था, जो जिन्होंने उन्होंने नाम दिया था, वो आगे जाके डिस्कवर हुआ और उसका एक्चुअल में नाम क्या पड़ गया, स्कैंडियम। क्या नाम पड़ गया, स्कैंडियम। फिर इक्का वॉल्यूम एल्यूमिनियम जिसको नाम दिया था वो आगे जाके डिस्कवर हुआ और उसका नाम पड़ गया गैलियम। और फिर उसी तरीके से इक्का सिलिकॉन आगे जाके डिस्कवर हुआ और उसका नाम पड़ गया जर्मेनियम। ये बातें समझिए आपको। तो यहाँ पे मैच द फॉलोइंग का सवाल बन सकता है कि इक्का बोरोन को क्या नाम दिया, स्कैंडियम, इक्का एल्यूमिनियम को गैलियम और इक्का सिलिकॉन को जर्मेनियम। ये बात समझ में आई। अगर आप अपने periodic table में देखोगे तो यहाँ पे देखो इन्होंने तीन एलिमेंट के लिए जगह छोड़ी थी और उनको एटॉमिक मास भी दे रखे थे 44, 68, 72। क्लियर है? बस ये बातें आपको अच्छे से ध्यान में रखनी है, मिस नहीं करना कोई भी चीज। आगे देखते हैं अभी ये उनका तीसरा, इनका जो अच्छी बात थी, there was no reserve place for the noble gases. आपको पता है periodic table में नोबल गैसेस होती है, तो इन्होंने periodic table में नोबल गैसेस के लिए कोई जगह छोड़ी नहीं, बराबर। अब नहीं छोड़ी तो जब नोबल गैस का डिस्कवरी हुआ तो अगर वो ओरिजिनल periodic table में नोबल गैस को ऐड करते तो हमारा periodic table डिस्टर्ब हो जाता। तो इन्होंने नोबल गैस के लिए एक नया ही कॉलम बना दिया। मतलब जो नोबल गैस होती है ना, हीलियम, आप तो सुना होगा, neon, argon, were discovered towards the end of the 19th century और मेंडलीव क्रिएट्स जीरो ग्रुप, मतलब एक नया ग्रुप बनाया और उसको नाम क्या दिया, zero group, without disturbing the original periodic table. Original periodic table को बिना डिस्टर्ब किए उन्होंने एक नया ग्रुप बनाया और उसका नाम दे दिया जीरो ग्रुप, और उस ग्रुप के अंदर सारे नोबल गैस को उन्होंने अरेंज कर दी। ठीक है, ये बातें ध्यान रखना, this is very important point. तो तीन पॉइंट अच्छे से आपको merits of Mendeleev periodic table में लिखने आने चाहिए। ठीक है, दिस इज द प्यारा सा मेंडलीव periodic table. अब आते बढ़ते हैं demerits of the Mendeleev periodic table, मतलब नाकामियां, क्या गलतियां की उन्होंने, वो देखते हैं। तो सबसे पहला, अब मेंडलीव भाई ने क्या किया था, whole number atomic mass of the element of cobalt and nickel. देखो कोबाल्ट और निकेल, दो वर्ड ध्यान रखना, इज द सेम। जो कोबाल्ट और निकेल का क्या था, एटॉमिक मास था, आप देख सकते हो कोबाल्ट और निकेल का जो एटॉमिक मास था वो तो सेम था। अब एटॉमिक मास सेम होने के वजह से ये समझ नहीं आ रहा था कि कोबाल्ट को पहले लिखे कि निकेल को पहले लिखे। तो यहाँ पे कोबाल्ट और निकेल के पोजीशन में उनको डिस्टर्बेंस आ गया, भाई रखे तो किसको पहले रखे, तो ये एक उनकी गलती हो गई, ठीक है। तो therefore there is ambiguity regarded their sequence in the Mendeleev periodic table. Ambiguity मतलब प्रॉब्लम आने लगी, समझ में नहीं आ रहा था कि करे तो क्या करे, पहले किसको लगे, दोनों का एटॉमिक मास सेम था। पहला पॉइंट कोबाल्ट और निकेल पे झगड़ा हो गया। आगे बढ़ते, isotopes were discover long after the Mendeleev put for the periodic table. कुछ समय के बाद आइसोटोप्स का डिस्कवरी हुआ, बेचारा करे तो क्या करे, उसके बाद ही सब कुछ हो रहा था। तो आइसोटोप्स का डिस्कवरी हुआ। आइसोटोप का मतलब क्या होता है कि एक ही एटम के अलग-अलग रूप, जैसा कि अगर मैं बोलूं कार्बन, एक कार्बन 12 होता है तो एक कार्बन होता है 14, बराबर कि नहीं। तो इस तरीके से कार्बन के आइसोटोप्स होते हैं। उसी तरीके से आपके टेक्स्ट बुक में क्लोरीन का आइसोटोप दिया है, क्लोरीन आई थिंक एक 35 होता है और एक 37 या 36 कुछ होता है। तो ये जो एक एलिमेंट के जो अलग-अलग रूप आने लगे तो उनको ये समझ नहीं आ रहा था कि किसको periodic table में रखा जाए, किस तरीके से रखा जाए। कार्बन भी दो-दो अलग-अलग फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है, नाइट्रोजन के भी आइसोटोप्स आने लगे, बात समझ में आया। तो आइसोटोप्स क्या होते हैं, सेम केमिकल फॉर्मूला, मतलब देखो दोनों है तो कार्बन ही ना, तो carbon same chemical formula properties but different atomic mass. Atomic mass क्या होता है, अलग-अलग होता है, बराबर। एक का 12, दूसरे का 14 या 13 कुछ है, 14 समझ लो, हाँ। तो एटॉमिक मास अलग-अलग है। तो ये उनके लिए चैलेंज आ गया कि भाई आइसोटोप्स को periodic table में कौन से प्लेस पे रखे, ये बात ध्यान रखना, भूलना नहीं। दूसरी बात करेंगे, when elements are arrange in the increasing order of atomic mass. अभी उन्होंने क्या किया, एलिमेंट्स को increasing order of atomic mass में अरेंज किया, बराबर कि जैसा देखो यहाँ पे आप देख सकते हो 7, फिर 9.4, फिर 11, फिर 12, इस तरीके से इन्होंने एलिमेंट्स को increasing order of atomic mass में अरेंज किया। अब इससे क्या प्रॉब्लम आया कि 7 से डायरेक्ट हम लोग 9.4 पे गए, तो अब समझ में नहीं आ रहा तो क्या आगे जाके कोई 8 नंबर के एटॉमिक मास का एलिमेंट का डिस्कवरी हुआ, तो बात समझो ना। जैसा यहाँ पे देखो 28 है और डायरेक्ट 21 से 31 पे जंप कर दिया, तो 29, 30, तो समझ आ नहीं रहा था कि दो एटम या दो एलिमेंट के बीच में और कितने एलिमेंट आ सकते हैं, क्योंकि एटॉमिक मास एक सीक्वेंस में नहीं होता है, सबका अलग-अलग था। और डिफरेंस जैसा कि कभी-कभी देखो यहाँ पे अगर मैं बोलूँगा एक का फर्क है, आगे जाके देखोगे दो का फर्क आ रहा है, आगे जाके देखोगे चार का फर्क आ रहा है, तो ये जो डिफरेंस था एटॉमिक मासेस में ये क्या नहीं था, कांस्टेंट नहीं था। बात समझ में आ रहा है। तो इससे समझ नहीं आ रहा था, the rising of atomic mass does not appear to be uniform. Atomic mass का बढ़ना यूनिफॉर्म नहीं था, सेम नंबर से एटॉमिक मास बढ़ नहीं रहा था। It was not possible therefore predict how many element could be discovered between two heavy elements. दो एलिमेंट्स के बीच में कितने एलिमेंट्स और आ सकते हैं ये समझ नहीं आ रहा था, ठीक है।
फोर्थ वाला जो इनका डीमेरिट्स था, पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, ये अपने periodic table में हाइड्रोजन का पोजीशन अच्छे से नहीं बता पाए, क्योंकि हाइड्रोजन हेलोजन के साथ में सिमिलरिटीज दिखाता था। हाइड्रोजन कैसा बिहेवियर करता था, कभी-कभी हेलोजन के साथ में सिमिलरिटीज दिखाता था। मतलब क्या कि जैसा हाइड्रोजन H2 बनाता है उसी तरीके से हेलोजन में का क्लोरीन भी Cl2 बनाता है। जैसा हाइड्रोजन सोडियम के साथ बॉन्ड बनाता है तो क्लोरीन भी सोडियम के साथ बॉन्ड बनाता है। जैसा हाइड्रोजन कार्बन के साथ चार बॉन्ड बनाता है तो वैसे क्लोरीन भी कार्बन के साथ चार बॉन्ड बनाता है। तो ऐसा लग रहा था कार्बन, क्लोरीन और हाइड्रोजन सेम सेम एक जैसे काम कर रहे हैं। फिर आगे जाके ये लगने लगा कि हाइड्रोजन कभी-कभी अल्कली मेटल जैसे भी काम करता है। जैसे देखो हाइड्रोजन ने क्लोरीन के साथ बॉन्ड बनाया, उसी तरीके से सोडियम अल्कली मेटल है तो सोडियम ने भी क्लोरीन के साथ बॉन्ड बनाया। हाइड्रोजन ने ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाया तो सोडियम ने भी ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाया। हाइड्रोजन ने सल्फर के साथ बनाया, उसी तरीके से देखो दो नंबर के साथ सोडियम ने भी सल्फर के साथ बनाया। तो अब प्रॉब्लम ये आ गई कि भैया क्या हाइड्रोजन हेलोजन के जैसा काम कर रहा है कि हाइड्रोजन अल्कली मेटल के जैसा काम कर रहा है। तो ये दोनों प्रॉब्लम के वजह से हाइड्रोजन का पोजीशन निर्धारित नहीं हुआ कि भाई कहाँ रखना है, अल्कली मेटल के साथ रखना है कि हेलोजन ग्रुप के साथ रखना है। बात समझ में आया? तो ये सारी बातें लिख के रखिए, इस पे भी सवाल बनता है बहुत बार। तो हमने यहाँ पे demerits of Mendeleev periodic table complete कर दिया। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। पेज नंबर ट्वेंटी हो गया कंप्लीट। अब पेज नंबर, ओके, इससे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अपना एक Telegram का चैनल भी है। Telegram चैनल पे हम लोग जो भी नए लेटेस्ट वीडियोस आ रहे हैं वहां पे अपलोड्स करते रहते हैं, मतलब उनकी लिंक आपको देते रहते हैं। तो it is very easy कि आपको कौन सा वीडियो चाहिए, आप फटाफट उसको ढूंढ सकते हो। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस होते हैं, मिलता नहीं है ना, तो आप उस लिंक को ज्वाइन करके Telegram चैनल पे ज्वाइन हो जाओ। Telegram चैनल मतलब क्या, जैसा व्हाट्सएप का हमारा ग्रुप होता है वैसा एक Telegram है, उस पर भी ग्रुप होता है, तो वहां पे आप ज्वाइन कर सकते हो। तो फटाफट ज्वाइन कर लो, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, ठीक है। और प्लीज सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, सब्सक्राइबर बहुत कम है, तो I hope so आपने अब तक वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा, है ना। वन थाउजेंड लाइक तो उस पर पहुंचा देना कम से कम इस वीडियो पे, ओके। ज़्यादा रिक्वेस्ट नहीं करना, आप कर लोगे। आगे बढ़ते हैं हम पेज नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी वन को मिला के थोड़ा ऊपर की बातें करते हैं, ठीक है ना। मॉडर्न periodic table, अब एक नया periodic table आया, ये हमारा चौथा periodic table है अब तक का, जिसका नाम था मॉडर्न periodic table, जिसका दूसरा नाम है long form of periodic table. अब सबसे इंपॉर्टेंट बात मॉडर्न periodic table में एकदम अलग आने वाली है, और वो बात क्या है, वो बात है कि मॉडर्न periodic table भैया, मॉडर्न periodic table में जो साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस टेबल को बनाया, क्रिएट किया, हेनरी मोजले जी ने, उन्होंने सारे एटम को अरेंज किया एटॉमिक नंबर के हिसाब से। इसके हिसाब से एटॉमिक नंबर। और अब तक जितना हमने पढ़ा उसमें एटम को अरेंज किया था एटॉमिक मास नंबर के हिसाब से। ये बात समझी? तो ये सबसे बड़ा फर्क आ रहा है अभी। अब सबको I hope सबको पता होगा एटॉमिक नंबर क्या होता है। एटॉमिक नंबर होता है कि किसी भी एटम के जो सेंटर में न्यूक्लियस होता है उसके अंदर कितने प्रोटॉन है, कितने प्रोटॉन मतलब कितने पॉजिटिव चार्ज है। अगर उसके अंदर तीन पॉजिटिव चार्ज है तो एटॉमिक नंबर तीन हो जाएगा।
अगर उसके अंदर चार पॉजिटिव चार्ज है एटॉमिक नंबर चार हो जाएगा। बात समझ में आया? तो according to atomic number, atomic कितने सेंटर में प्रोटॉन है उसी को एटॉमिक नंबर बोलते हैं, और इसके हिसाब से उन्होंने एटम्स को अरेंज किया। मतलब क्या होता है एटॉमिक नंबर? मतलब होता है number of proton in the nucleus of atom. ध्यान रखना, क्या बोला मैंने? Number of protons in the nucleus of atom. यहां तक समझा? एटॉमिक नंबर, ठीक है। Atomic number is more fundamental properties than the atomic mass. Atomic number बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है as compare to atomic mass से। और उन तीनों ने जो पीछे तीन थे हमारे, उनका ये थोड़ा सा गलती बोलो, गलती तो नहीं यार, गलती क्या बोलते उसमें, हम नया काम करने जाते तो सबके तरीके अलग अलग होते, उनका तरीका वो था, बट ये इनका तरीका सबसे बेटर निकला, बस गलती नहीं होती है उसमें। Modern periodic table long form, इसमें इंपॉर्टेंट बात, in modern periodic table elements are arrange according to the atomic number. तो ये लाइन अगर मॉडर्न periodic table पे शॉर्ट नोट लिखने आए तो पहला पॉइंट आप जरूर ये करना कि in modern periodic tables atoms are arrange according to, elements are arrange according to their atomic number, atomic number, okay. ये होता है प्यारा सा मॉडर्न periodic table, आपके सामने दिख रहा होगा रंग बिरंगा, ठीक है ना, बहुत बड़ा है, इसमें 118 एलिमेंट्स है लगभग, है ना। आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर 20 और 21 की हम बात कर रहे हैं। अब बात करेंगे पेज नंबर 21 की, प्रॉपर नीचे जाओगे आपको मिलेगा structure of modern periodic table. तो मॉडर्न periodic table का स्ट्रक्चर क्या होता है? देखो मॉडर्न periodic table आपको ये दिख रहा है। अब देखो मॉडर्न periodic table में आपको इस तरीके से देखो, पहला ये मतलब ये पहला पीरियड, ये दूसरा पीरियड, ये तीसरा पीरियड, ये चौथा पीरियड, ये हमारा पांचवा पीरियड, ये सिक्स पीरियड, ऐसे सेवेंथ पीरियड्स होते हैं, बराबर। और उसी तरीके से मॉडर्न periodic table में 1 2 3 ऐसे कर करके टोटल 18 ग्रुप होते हैं। सेवन पीरियड्स 18 ग्रुप, सेवन पीरियड्स 18 ग्रुप, ये ध्यान रखना, ठीक है। मॉडर्न periodic table में ब्लॉक्स होते हैं, टोटल 4 ब्लॉक होते हैं। उसमें से ये वाला इधर वाला ब्लॉक को एस ब्लॉक बोलते हैं, बीच वाले को डी ब्लॉक बोलते हैं, इधर वाले को पी ब्लॉक बोलते हैं, और नीचे वाले को हम लोग एफ ब्लॉक बोलते हैं। हालांकि नीचे वाला जो ब्लॉक है वो ये वाला इधर होता है एक्चुअल में, और ये वाला ब्लॉक हमारा इधर होता है। इसको समझेंगे अच्छे से, ठीक है। ये बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी है। तो बातें करते हैं मॉडर्न periodic table के अंदर सेवन हॉरिजॉन्टल रोज को हम लोग पीरियड्स बोलते हैं, मतलब सेवन पीरियड्स होते हैं, और 18 वर्टिकल कॉलम को हम लोग ग्रुप बोलते हैं, तो 18 ग्रुप्स होते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। It means that there are, और मॉडर्न periodic table पे टोटल 118 बॉक्स होते हैं, इसका मतलब उसके अंदर 118 अलग-अलग एलिमेंट पाए जाते हैं। मॉडर्न periodic table में टोटल 4 ब्लॉक्स होते हैं, उसमें से S block, P block, D block होता है। एस ब्लॉक के अंदर टोटल 18 ग्रुप्स है ना, एस ब्लॉक के अंदर ग्रुप 1 और ग्रुप 2 आता है। एस ब्लॉक के अंदर ग्रुप 1 और ग्रुप 2 आता है, मतलब क्या, ये देखो ये है ग्रुप 1 और ये है हमारा ग्रुप 2, ये एस ब्लॉक के अंदर आता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
ग्रुप 13 से लेके ग्रुप 18 तक हमारा पी ब्लॉक आता है। ग्रुप 13 से लेके मतलब ग्रुप नंबर 13 से लेके ग्रुप नंबर 18 तक हमारे ये पी ब्लॉक पूरे के पूरे ये आते हैं, ये 13, 14, ये 15, ये 16, इस तरीके से, ठीक है। आगे बात करते हैं अभी पी ब्लॉक हो गया। ग्रुप 3 से लेके ग्रुप 12 तक आता है हमारा डी ब्लॉक, ये आपको ध्यान रखना है बस। और एफ ब्लॉक बॉटम में होता है और D block element is called transition element. D block element को हम लोग कौन से एलिमेंट बोलते हैं? ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। यहाँ तक हो गया। मॉडर्न periodic table में एक जिगजैग लाइन होती है, क्या होती है? जिगजैग लाइन। मैं समझाता हूँ। अब जिगजैग लाइन क्या काम करती है, तो मॉडर्न periodic table में जो मेटलॉइड्स होते हैं, कौन होते हैं जो मेटलॉइड्स, आपको पता है ना, तीन तरीके के एलिमेंट पाए जाते हैं। कितने तरीके के एलिमेंट पाए जाते हैं? तीन तरीके के। तो उसमें जो मेटेलॉइड्स होते हैं, मेटलॉइड्स वो along the border of the zigzag line के ऊपर पाए जाते हैं, आसपास में पाए जाते हैं। मतलब देखो ये जिगजैग लाइन दिख रहा है आपको, ये वाला, ये वाला, इसके ऊपर नीचे ऊपर नीचे मेटलॉइड्स पाए जाते हैं। देखो ये मेटलॉइड्स है ऊपर नीचे, इनको मेटलॉइड्स बोलते हैं। मेटलॉइड्स मतलब जो मेटल और नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टी दिखा सकता है, ठीक है, जिगजैग लाइन के ऊपर पाए जाते हैं। तो आप इतनी बातें तो मॉडर्न periodic table के बारे में लिख के आ सकते हो, ठीक है। ये पेज नंबर 21 हो गया। अगर आपको यहाँ तक भी नहीं समझा तो आप सीधा सिंपल में मॉडर्न periodic table में 3 पॉइंट तो कम से कम याद कर ही लेना, बट मैं बता रहा हूँ थोड़ा ज्यादा लिख के आना। बड़ा क्वेश्चन अगर 3 मार्क्स या 4 मार्क्स का आता, 3 मार्क्स में 6 पॉइंट तो कम से कम आपको ऐड करने ही चाहिए। तो वो सब जिगजैग लाइन वगैरह थोड़ा बहुत ऐड कर लेना, ब्लॉक्स के बारे में ऐड कर लेना, और पहले ग्रुप और दूसरे ग्रुप को क्या बोलते हैं वो पता होना बड़ा जरूरी है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं कर रहा हूँ, जो मॉडर्न periodic table में जो ग्रुप नंबर 1 था उसका नाम है फैमिली ऑफ अल्कली मेटल, ये ध्यान रखना। ग्रुप नंबर 2 का नाम है अल्कलाइन अर्थ मेटल, क्या नाम है? Family of alkaline earth metal. Group number 17 का नाम है हेलोजन ग्रुप, क्या बोलते हैं? फैमिली ऑफ हेलोजन। ये मत भूलना, ये आपका match the following, filling the blanks कहीं ना कहीं पूछ लेंगे। ओके, पेज नंबर 22 हो गया। अब थोड़ा सा मैं कुछ आपसे बातें करूंगा पेज नंबर 23 पे, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हमने कुछ बेसिक ग्रुप लिए, जैसा यहाँ पे मैंने लिया group number 1, group number 2, group number 13 direct, group number 14, 15, 16, 17 और 18 हमने ये ग्रुप ले लिए, बराबर। अब आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, जैसा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसा होता है अरेंज करते समय हम लोग 2, 8, 8, 18 इस फॉर्मेट में इलेक्ट्रॉन्स को भरते हैं। जैसा 2 पूरा भर जाएगा फिर 8 वाले के पास जाएंगे, इनको शेल्स बोलते हैं। जैसा पहले शेल को के, फिर एल, फिर एम ऐसा बोलते हैं, बराबर ना। तो जैसा यहाँ पे देखो सोडियम लिथियम का एटॉमिक नंबर 3 होता है तो उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पहला 2 भर देंगे और बाद में 1 लिख देंगे, है ना, इस तरीके से। अब आप देख पाओगे यहाँ पे कि यहाँ पे ये वाले पीरियड की बात करते हैं, सेकेंड पीरियड में, तो लिथियम में पहले 2 लिखा है फिर 1 लिखा है, तो पहले शेल के अंदर 2, दूसरे शेल के अंदर 1।
बेरिलियम के अंदर पहले शेल के अंदर टू, दूसरे शेल के अंदर टू, फिर टू, फिर दूसरे शेल के अंदर थ्री, पहले शेल के अंदर टू, दूसरे शेल के अंदर फोर। तो मतलब हम किसी एक पीरियड में बात करेंगे तो एक पीरियड के अंदर नंबर ऑफ शेल्स कांस्टेंट है। जैसा आप देख पा रहे हो सब में दो दो शेल्स है, पहला दूसरा, पहला दूसरा, पहला दूसरा। तो इससे क्या समझा कि अगर दो शेल है, अगर किसी भी एटम के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते समय आपको सिर्फ दो शेल मिले, मतलब वो कौन से पीरियड में आएगा, मतलब वो सेकंड पीरियड में आएगा। अगर आपको तीन से शेल मिले, देखो पहला दूसरा तीसरा, इसका मतलब वो थर्ड पीरियड का एलिमेंट है। अगर आपको चार शेल मिले, पहला दूसरा तीसरा चौथा, इसका मतलब वो फोर्थ पीरियड का एलिमेंट है। ये ध्यान रहेगा। तो मतलब हमने क्या सीखा अभी, हमने ये सीखा कि which period, आपको पता करना है कि कोई भी एलिमेंट कौन से पीरियड का है, तो पहले आप उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो और उसके बाद आप काउंट करो उसके अंदर कितने शेल आ रहे हैं। क्या काउंट करो, उसके अंदर कितने शेल आ रहे हैं, इससे आपको पता चल जाएगा वो कौन से पीरियड का है। अगर उसके अंदर ऐसे तीन शेल आते हैं, ऐसे तीन शेल, तो हम बोलेंगे वो तीसरे पीरियड का है। ये सिंपल था, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब पता करना है कि वो कौन से ग्रुप का है, कि भाई पहले ग्रुप का है कि दूसरे ग्रुप का, कि तेरहवें ग्रुप का है, कि फोर्टीन ग्रुप का है, कि फिफ्टीन ग्रुप का। इसका मैं बस तरीका बताऊं, आप उस एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो, बराबर, और उस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के आखिरी वाले में कौन सा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आता है वो देखो, उसको बोलते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन। यहाँ कितना आया, तीन आया, तीन आया, तीन के आगे एक लगा दो थर्टीन, तो ये कौन से ग्रुप का हो गया, थर्टीन। ये तीन के बाद ऐसा एक लगाना, बाकी दो तक आपको एक नहीं लगाना। जैसा बेरिलियम, बेरिलियम में लास्ट में कितना आया, दो आया, मतलब ये कौन सा ग्रुप का हुआ, सेकंड। दो के बाद आगे तीन आया तो तीन के आगे एक लगाओ, चार आया तो चार के आगे एक लगाओ। जैसा कार्बन में चार आया तो चार के आगे एक लगा दो, फोर्टीन ग्रुप। नाइट्रोजन में पांच आया, पांच के आगे एक लगा दो, फिफ्टीन ग्रुप। छह के आगे एक लगा दो, सिक्सटीन ग्रुप। बात समझ में आया? दो तक मत लगाओ एक, उसके बाद एक एक लगा दो। तो इससे ज्यादा आपको नहीं पूछेंगे टेंथ स्टैंडर्ड में, जो एलिमेंट आपको इसमें दिख रहे हैं इसके बारे में ही पूछेंगे कि भाई बताओ ये एलिमेंट कौन से ग्रुप और कौन से पीरियड का है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो और आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। Which group पता करना है तो कैसे करना है मैंने बता दिया, check the number of valence electron, मतलब आप उसके आखिरी वाला इलेक्ट्रॉन पता कर दो, आपको ग्रुप के बारे में पता चलेगा। तो यहाँ पे आपको अब तक इस वीडियो का चैलेंज नंबर वन, जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है, number of electrons in the outermost shell of alkali metal, alkali metal के आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अल्कली मेटल आप देख पाओगे, ये अल्कली मेटल है, रेड कलर का बॉक्स दिख रहा है आपको, this is alkali metal. आप खुद देख के बता दो, दिख रहा है लास्ट में कितना लिखा हुआ है, कमेंट करके फटाफट कमेंट करो, सारे लोग कमेंट करो, जितना कमेंट आएगा अच्छा लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे है challenge number two, challenge number three, challenge number four. देखो इनका जो भी आंसर है, मान लो चैलेंज नंबर टू का आंसर बता रहे हो तो आप सी टू लिखो और आगे अपना आंसर टाइप कर लो, आगे क्या कर लो, अपना आंसर टाइप कर लो, ठीक है।
तो बताओ चैलेंज नंबर टू का आंसर कमेंट करके बताओ फटाफट क्या होगा। What is the atomic number of the element. देखो आपको यहाँ पे एक एलिमेंट दिया और उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा है, बराबर। अब पूछा है बताओ इसका एटॉमिक नंबर क्या होगा। मैं सिंपल सा आपको बताता हूँ, इन सब नंबर को ऐड करो, जो भी आंसर आएगा वो उनका एटॉमिक नंबर हो जाएगा। एडिशन से मिलता है ना, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के एडिशन से। What is the group of this element, ये एलिमेंट कौन से ग्रुप में आ रहा है। ग्रुप पता करने का तरीका क्या था, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का आखिरी वाला एलिमेंट, आखिरी वाले शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, देख लो, पता चल गया होगा आपको। To which period does this element belong, कौन से पीरियड को ये एलिमेंट बिलोंग कर रहे हैं। पीरियड के पता करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, शेल काउंट करते हैं, पहला दूसरा तीसरा, तीन शेल है मतलब थर्ड पीरियड में, चार शेल है चौथे पीरियड में। तो आप कमेंट करके बताओ कि भैया ये एलिमेंट कौन से पीरियड में आएगा, और एक काम करो ना, इसका नाम भी बता देना कि ये एलिमेंट का नाम क्या है, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। Page number 24, page number 24 में third period also contain only 8 element due to the low electronic octet. जैसा हम लोग बोलते हैं कि पहले के शेल में 2 इलेक्ट्रॉन आते, एल शेल में एट, एट आते और एम शेल में 18 आते, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते समय हम लोग इस तरीके से लिखते हैं 2 8 8 18 18, कुछ इस तरीके से भरते हैं। तो ऐसा क्यों भरते हैं, क्योंकि 8 जो इलेक्ट्रॉन होते हैं किसी भी शेल में ऑक्टेट जिसको बोलते हैं वो स्टेबिलिटी के तरफ, अ, रिप्रेजेंटेशन करता है, वो इसको जीरो ग्रुप के तरफ लेके जाता है। दैट्स वाई हम लोग तीसरे शेल में दिखाते समय भरते समय 8 भरते। यहाँ तक बस इतना ध्यान रखना, ज्यादा आप डिटेलिंग में हायर स्टैंडर्ड में सीख जाओगे इसको। वैलेंसी क्या होती है, वैलेंसी का मतलब होता है, देखो वैलेंस इलेक्ट्रॉन अलग और वैलेंसी का मतलब अलग। हाँ, वैलेंसी क्या होती है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन पहले समझते हैं। Electron present in the outermost shell of the atoms, किसी भी एटम के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आउटरमोस्ट शेल में जो होता है, जैसा सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 होता है ना, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो टू कॉमा एट कॉमा वन, तो आउटरमोस्ट में जो इलेक्ट्रॉन आया उसको बोलते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन। वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहाँ पे कितना है, 1। अब मैं पूछूँगा वैलेंसी कितना है, तो एक और बात ध्यान रखना, वैलेंसी लिखते समय अगर आउटरमोस्ट शेल का इलेक्ट्रॉन 4 या 4 से कम है, 4 या 4 से कम है तो वही आपकी वैलेंसी हो जाएगी। वो जो नंबर है वो, सॉरी कितना है, 1 है ना, तो 1 आपकी क्या हो गई, वैलेंसी हो गई। बट, बट नेक्स्ट एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, लेट से मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ यहाँ पे ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 8, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा टू कॉमा सिक्स। अब आउटरमोस्ट शेल में कितना इलेक्ट्रॉन आ रहा है, आउटरमोस्ट शेल में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आ रहा है 6, तो इसकी वैलेंसी लिखते समय ध्यान रखना उसको, क्योंकि 4 से बड़ा है ना, तो 8 में से माइनस करके वैलेंसी लिखना, आंसर आएगा 2। अगर 4 से बड़ा होगा तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन को 8 में से माइनस करके वैलेंसी आपको बतानी है, ठीक है। ये क्वेश्चन शायद एग्जाम में आएगा, बट कॉन्सेप्ट था तो बता दिया। Challenge number 5, the group with valency 0। Periodic table में कौन सा ग्रुप है जिसकी वैलेंसी 0 होती है, ठीक है।
अब हम बात करेंगे पेज नंबर, आगे का जो पेज नंबर शायद मैंने नहीं लिखा, ओके पेज नंबर 25 की हम बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पेज है 25। पेज नंबर 25 में एटॉमिक साइज के बारे में हम बात कर रहे हैं। एटॉमिक साइज डिपेंड करती है एटॉमिक रेडियस के ऊपर, और एटॉमिक रेडियस को पिकोमीटर में मेजर किया जाता है, ये पता होना चाहिए। अभी बात करेंगे, you will find that atomic radius goes decreasing while moving the left to right in the periodic table. Periodic table में जैसे जैसे हम लोग लेफ्ट टू राइट जाएंगे एटॉमिक रेडियस धीरे धीरे छोटी होती रहती है। क्यों होती है वो छोटी, उसका आंसर आपको यहाँ दे रखा है। इसका एक्सप्लेनेशन मैं आपको नहीं दूंगा, स्टिल आप अपने स्कूल की टीचर से इन सब चीज़ों को समझे होंगे। मेरे को आईएमपी देने का काम था, पढ़ाने का नहीं, लेकिन मैं पढ़ा भी दिया हूँ एक तरीके से, ठीक है ना। But this is what answer is. यहाँ पे जैसे जैसे हम लोग लेफ्ट से राइट जाते हैं, न्यूक्लियस चार्ज मतलब सेंटर में जो पॉजिटिव चार्ज होता है वो बढ़ते जाता है, charge of the nucleus increases, मिला आपको। और इसके वजह से जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके ऊपर बाहर से सेंटर के तरफ से बहुत ज्यादा अट्रैक्शन आता है। मतलब देखो पॉजिटिव चार्ज सेंटर का बढ़ते जाता है तो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन के ऊपर खींचा हुआ आता है, मतलब भाई आपको आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को अंदर की तरफ खींचा जाता है, उसकी वजह से धीरे धीरे एटॉमिक साइज लेफ्ट से राइट जाते जाते कम हो जाती है, ठीक है। ये उसका आंसर भी हो गया, चलो मैंने एक्सप्लेन भी कर दिया। आगे अगर बात करेंगे हम लोग, इसी पेज के ऊपर आपको मिलेगा atomic, uh, size increases as moving top to bottom. जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आते हो एटॉमिक साइज इंक्रीज होती है। क्यों होती है? While going top to bottom, this is because of the new shell. क्या होते हैं? न्यू शेल ऐड होते हैं, नए नए शेल। जैसे हम लोग बेरिलियम में आप देख पा रहे हो दो शेल है, मतलब बेरिलियम ऐसा और ऐसा बनाएंगे। मैग्नीशियम में तीन शेल है, मतलब मैग्नीशियम हम ऐसा ऐसे करके बनाएंगे। तो इस, अ, कैल्शियम में कितने शेल है? चार, तो ऐसे ऐसे और ऐसे। तो नए नए शेल क्या होते हैं, ऐड होते रहते हैं, जिस जैसे हम ऊपर से नीचे आते हैं वैसे वैसे, और इसी के वजह से रेडियस बढ़ती जाती है। आप देख पा रहे हो दूरी बढ़ती जा रही है और इसी वजह से साइज बढ़ती जाती है as we move top to bottom. ठीक है, पेज नंबर 25, पेज नंबर 26 पे ये वाला चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, यहाँ सब दे रखा है कि decreasing of atomic size left to right, atomic size decrease हो रही है, increasing electronegativity non metallic character, decreasing electropositivity metallic character. फिर टॉप टू बॉटम क्या होता है, increasing atomic radius, increasing metallic and non metallic character, जो भी डिक्रीजिंग है, फिर increasing electronegativity and metallic character, ये ध्यान रखना। बाकी मैंने ये जो भी अंडरलाइन करके रखी है, मार्किंग करके रखी है, फटाफट मार्किंग करके उसको रीड कर लो, ठीक है। अब देखो मेटल की एक टेंडेंसी होती है, the tendency of element called electronegativity, मैं समझा देता हूँ यहाँ पे। The tendency of element called electron positivity, metal have tendency to lose. Metal क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, मेटल डोनेट करते हैं, और इसी मेटल के टेंडेंसी को हम इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी बोलते हैं। और नॉन मेटल क्या करते हैं, नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ खींचते हैं, आकर्षित करते हैं, और इसी टेंडेंसी को हम लोग इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी। यहाँ पे नहीं, अगले पेज पे लिखी हुई है, ठीक है ना, यहाँ पे ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, जैसा यहाँ पे मैं एग्जांपल देता हूँ, सोडियम है, दिख रहा है आपको सोडियम। अब सोडियम क्या करेगा, मेटल है तो सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दे देगा। सोडियम क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन दे देगा। जैसा सोडियम क्या करेगा, अपने में से एक इलेक्ट्रॉन को कम कर देगा, किसी और को दे देगा और सोडियम प्लस बन जाएगा। और प्लस का मतलब होता है कटायन। प्लस का मतलब क्या होता है? कटायन। कटायन कब बनता है? जब मेटल अपना इलेक्ट्रॉन देता है। तो इससे एक बात समझना कि मेटल हमेशा क्या बनाते हैं? मेटल हमेशा बनाते हैं कटायन। क्या बनाते हैं मेटल? मेटल हमेशा बनाते हैं कटायन, ठीक है। अब क्लोरीन नॉन मेटल है, बराबर ना, तो क्लोरीन हमेशा नॉन मेटल होने की वजह से एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, और क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन लिया तो इलेक्ट्रॉन लेने से निगेटिव चार्ज बढ़ेगा, तो क्लोरीन माइनस बनेगा, और इस माइनस को हम लोग बोलते हैं अनायन। तो नॉन मेटल हमेशा क्या बनाते हैं? अनायन, और मेटल बनाते हैं हमेशा कटायन। तो ये बातें आपको हमेशा ध्यान रखनी है, ठीक है। आगे पेज नंबर, ये हमारा आई थिंक, uh, ओके, ये पेज नंबर पे ये वाली बात है जो मैंने बता दी आपको। अगर थोड़ी सी सेवनटीन ग्रुप, हेलोजन ग्रुप में बात करेंगे तो हेलोजन ग्रुप में जो फ्लोरीन होता है और क्लोरीन होता है वो गैसियस स्टेट में होता है, ब्रोमीन जो होता है वो लिक्विड स्टेट में होता है, और आयोडीन जो होता है वो सॉलिड स्टेट में होता है। तो स्टेट जरूर ध्यान रखना, ये फिलिंग द ब्लैंक्स में आ सकती है या जो को रिलेशन वाले सवाल आते हैं ना ऐसे डॉट डॉट वाले, उनमें आ सकता है ये सवाल, ठीक है। तो काफी मेहनत के साथ ये पूरा सेशन मैंने कंप्लीट किया है, ये पूरे मतलब इस पूरे बड़े ब्रह्मांड चैप्टर को मैंने आपके सामने आईएमपी पेश किया है। अगर आपको ये पूरा नहीं अभी एंड में बता के तो फायदा ही नहीं है, पहले बताना चाहिए था। तो thank you so much for watching, keep sharing, और सारे question paper की लिंक डिस्क्रिप्शन में, Telegram चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करो। व्हाट्सएप पे स्टेटस रखो, बस सब्सक्राइबर प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, थोड़ा बढ़ाना तो प्लीज शेयर करते रहना। Thank you so much for watching, keep exploring.